Welcome back to another market analysis video. Nifty में 15 मिनट टाइम फ्रेम ओपन है। आज वीकली एक्सपायरी थी। यहाँ पर निफ्टी में आपको एक spike move Nifty bank Nifty दोनों में डाउन साइड देखने को मिला होगा। रीजन था आरबीआई पॉलिसी के ऊपर जो अपडेट आना था, ठीक है। अब हमारा प्लान क्या था हम ये देख के चलते हैं। 640 के ऊपर बाय करेंगे और 530 के नीचे सेल करेंगे, इसके बीच में कोई ट्रेड नहीं है। ये हमारा प्लान था। मार्केट 650 के ऊपर ब्रेक हुआ ही नहीं, कोई बाय ट्रेड नहीं मिला। नीचे की तरफ हम बात करें, अगर हम 530 के लेवल के नीचे यहाँ पर कैंडल क्लोजिंग इतना यहाँ पर सेल करते हैं, एक कैंडल की क्लोजिंग 15 मिनट की आपको काम मिली है, सीधा 19,500 के आसपास मिली है, जो राउंड नंबर आपका एक सपोर्ट होने वाला है, ठीक है। अगर मार्केट ऑलरेडी 625 से 500 ये आधे घंटे में आया है तो आप 530 के नीचे इसको कैसे सेल ट्रेड कर ले सकते हो। बहुत से लोग ये गलती करते हैं कि लेवल ब्रेक होने के बाद में ट्रेड तो लेते हैं बट उससे पहले के मोमेंटम को नहीं समझते। अगर उससे पहले 80 पॉइंट की कैंडल बनी है तो ये चीज ध्यान रखो, जिस लेवल के नीचे आप सेल करने वाले हो वहां से ऊपर का 80 पॉइंट का कम से कम आपका स्टॉप लॉस लगेगा, जो ट्रेड करने लायक रहा ही नहीं है। अगर मार्केट यहां पर खुलता, मार्केट धीरे धीरे साइडवेज आके देन 530 को नीचे ब्रेक करता है, ऐसे लेवल्स के आसपास आपको ऐसा ट्रेड मिलता जिसमें स्टॉप लॉस 20-25 पॉइंट का है और टारगेट हमारा मिनिमम करीब करीब 450 पॉइंट का है। मोमेंटम मार्केट में नहीं आया तो वहां पर सेल ट्रेड लिए जा सकते हैं। ये मोमेंटम या फिर एक गैप डाउन आने के बाद ही समझ जाना चाहिए कि मार्केट कहीं ना कहीं गड़बड़ करने वाला है। और यही पॉइंट एग्जैक्ट हम कल डिस्कस करके गए थे। छोटे गैप डाउन में आपको ट्रेड मिलेगा नहीं। अगर फ्लैट ओपनिंग देके 640 के ऊपर निकलता है तो बहुत बढ़िया ट्रेड मिलेगा। अगर मार्केट 530 के नीचे निकलता है तो सेल ट्रेड मिलेगा। बट 530 इतनी बड़ी मोमेंटम करने के बाद में निकल रहा है तो वो ट्रेड आपका स्किप करना बनता है। अगर हम कल देखें कैसा लेवल्स अभी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, कहां पर निफ्टी ट्रेड कर सकता है। पहले आज का स्पाइक मूव से पहले डेली कैंडल को समझते हैं। डेली कैंडल क्या लग रही है, आज की जो मोमेंटम आई है उसके हिसाब से मार्केट में क्या दिखाई दे रहा है। कल निफ्टी में हमारे पास क्या बना था, हैमर बना था। क्या हैमर का लो ब्रेक हुआ है या हाई ब्रेक हुआ है, किसी भी साइड में नहीं हुआ है। तो फिलहाल ये हमारे लिए एक वॉलेटाइल कैंडल ही है। अभी तक हमारा निफ्टी में कोई क्लियर कट कंक्लूजन नहीं है कि ऊपर निकलेगा मार्केट या नीचे निकलेगा। जिस साइड भी ब्रेक करेगा उस साइड आपको एक मोमेंटम दे सकता है। कल एक बुलिश हैमर बना था, सपोर्ट पे बना था, तो उसी को रेस्पेक्ट करते हुए चलेंगे। अगर ऊपर ब्रेक होता है 650 के ऊपर बुलिश है, अगर नीचे ब्रेक होता है 450 के नीचे बेरिश है। 200 पॉइंट के बीच में मार्केट अभी साइडवेज टू हाई वॉलेटाइल है निफ्टी। 15 मिनट टाइम फ्रेम में चल के देखें तो कैसे ट्रेड करना है। सिंपली यहाँ पर निफ्टी में आपको एक ट्रेंड लाइन दिखाई दे रही होगी, ये ट्रेंड लाइन को थोड़ा सा रेस्पेक्ट करते हुए चलना। निफ्टी के अंदर ये ट्रेंड लाइन के ऊपर आपको एक ट्रेड मिल सकता है। एक्यूरेटली ड्रॉ करोगे तो आपको थोड़ा सा लेवल ऊपर दिखाई देगा। डबल ट्रेंड लाइन कॉन्सेप्ट यहाँ पर आपको लगाना है। अगर ऊपर ब्रेकआउट देखने को मिलता है, मान के चलो 550 पे बंद हुआ है, 10 15 20 पॉइंट का गैप अप ओपनिंग आती है, मार्केट आपको 560 570 के आसपास ट्रेड देता है, फिर से 600 का रेजिस्टेंस होने वाला है, तो क्या आपको ट्रेड करना चाहिए क्या नहीं? अगर मार्केट यहाँ पे होल्ड करता है, ट्रेंड लाइन के ऊपर यहाँ पर सस्टेन करता है, तो 600 के ऊपर निकलते ही हम इसको बाय ट्रेड प्लान कर सकते हैं। पहला टारगेट हमारा 19,650 का होना चाहिए, दूसरा टारगेट 19,720 का होना चाहिए। यहां तक हम बाय करेंगे, 600 के ऊपर ही बाय करेंगे, क्योंकि यहाँ पर ये ट्रेंड लाइन भी ब्रेक होगी और कम से कम 15-20 मिनट सस्टेन भी होना चाहिए, बड़ा गैप अप नहीं आना चाहिए। अगर नीचे साइड निकलता है तो सेलिंग के लिए भी आपके पास यहाँ पर एक जोन बन चुका है। जैसे आज का लो करीब लगा 500 का, कल का लो लगा था 475 480 के आसपास का, तो ये पूरा हमारे लिए अभी सपोर्ट जोन बन जाएगा निफ्टी में। 480 के नीचे निफ्टी जब भी निकलेगा यहाँ पर एक सेल ट्रेड भी बन जाएगा। 19,480 के नीचे आपका ट्रेड बनता है सेल का। 480 के आप 500 के नीचे भी अगर इसको सेल करते हो ना तो 580 के नीचे 450 तक आपका 50 पॉइंट तो सेलिंग में वैसे ही मिल जाएगा। 19,500 के नीचे निफ्टी पाँच दस मिनट भी होल्ड करे, सेल करने का ट्राई करना, बीस एक पॉइंट का स्टॉप लॉस लगा के। 19,450, 19,450 आपका पहला टारगेट, 19,400 आपका दूसरा टारगेट होना चाहिए। सेलिंग आप कर सकते हो, ठीक है। अपसाइड जैसा बताया 600 के ऊपर बाय, 500 के नीचे सेल, दोनों तरफ 50 पॉइंट का पहला टारगेट, 20 एक पॉइंट का स्टॉप लॉस और करीब 50 के बाद में 70 पॉइंट का एक और दूसरा टारगेट, ठीक है। अभी हम आईटीसी को देखते हैं। पहला स्टॉक है हमारे पास आईटीसी। डेली कैंडल के अंदर आप देखेंगे यहाँ पर एक बड़ी गिरावट आपको देखने को मिली, बट कल के लो नहीं टूटे हैं, मतलब सिक्योर है। तो हमारा ट्रेड 460 के ऊपर बाय का बनता है या फिर 445 के नीचे सेल का बनता है, उससे पहले कोई ट्रेड नहीं है। इस लो के नीचे 445 के नीचे सेल है एंड 460 के ऊपर बाय है, उससे पहले कोई ट्रेड नहीं है। नेक्स्ट स्टॉक है हमारे पास भारती एयरटेल। डेली कैंडल आठ सौ चौहत्तर, एट सेवेंटी फोर के आसपास क्लोज हुआ है, नीचे सपोर्ट बने हैं। अब देखो यहाँ पर आपको एक क्लियर कट रिवर्सल आता हुआ दिखाई दे रहा होगा, रिवर्सल तो नहीं है पर ये अगर नीचे ब्रेक होगा तो रिवर्स करेगा। ये हमारे पास ट्रेंड लाइन थी, नीचे ब्रेक हुई, ऊपर जाने का एक अटेम्प्ट किया, यहाँ पर जो है डबल टॉप लगाया, 900 के ऊपर हम बाइंग की सोच रहे थे बट निकल नहीं पाया। अभी ये नीचे आ रहा है, अगर लास्ट स्विंग नीचे क्रॉस होते हैं, 860 का लेवल नीचे क्रॉस होता है तो आपको यहाँ पर एक सेलिंग भारती एयरटेल में देखने को मिल सकती है। मेरे हिसाब से 862 के नीचे आप इसको सेल कर सकते हो। 862 के नीचे आपका पहला टारगेट 855 का, दूसरा टारगेट 850 का इंट्राडे में सेलिंग साइड में होना चाहिए। अगर ऊपर वहां पे निकल जाएगा तो साइडवेज है, 900 के ऊपर जाता है तो वहां फिर हम बुलिश ट्रेड लेंगे। नेक्स्ट स्टॉक है हमारे पास हिंदुस्तान यूनिलीवर, 2536 के आसपास है, नीचे ब्रेकडाउन दे रहा है, एक अच्छा ट्रेड आपको नीचे की तरफ देखने को मिल सकता है। 2530 का लेवल कल ब्रेक होता है 2530। आज देखो इस रेंज के नीचे जाके क्लोजिंग भी दिया है और 2530 लोग का भी लगा के आया है, तो 2530 अगेन नीचे ब्रेक होगा तो पहला टारगेट 2500 एंड दूसरा टारगेट 2478 तक के लिए हम इसके अंदर सेलिंग प्लान कर सकते हैं। 2500 देन 2480, 2478 के आसपास तक एक मोमेंटम आपको देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट स्टॉक है हमारे पास इन्फोसिस। इन्फोसिस आप देखेंगे यहाँ पर रेंज बनाया, बहुत ही अच्छा पैटर्न बन रहा है। इन्फोसिस के अंदर एक इंट्राडे ट्रेड आपको कैप्चर करने के लिए मिल सकता है। तेरह सौ छियानवे, वन थ्री नाइन सिक्स से लेकर वन थ्री एट जीरो इसकी रेंज है। चार दिन से इसी रेंज के बीच में घूम रहा है, जैसे ही ब्रेकआउट देगा 1396 के ऊपर आपको एक बाय ट्रेड मिलेगा। 1410 एंड 1420 तक के टारगेट के लिए आप इसको यहाँ पर इंट्राडे में बाय साइड ट्रेड कर सकते हो। नेक्स्ट स्टॉक है हमारे पास टीसीएस। टीसीएस।
अभी थोड़ा सा वेट करो, मेरे हिसाब से पैंतीस सौ पैंतीस सौ या चौंतीस सौ नब्बे जब तक ब्रेक नहीं करा वो तो लेवल है ही हमारा थ्री फोर नाइन जीरो के ऊपर ही बाय करेंगे। बट ये बाय ट्रेड में भी उतनी श्योरिटी अब मेरे को नहीं आएगी, क्योंकि यहाँ पर आया फ्लो में निकल जाता तो बहुत अच्छा ट्रेड मिलता, बट तीन दिन से नीचे होल्ड कर रहा है तो थोड़ी सी एक्यूरेसी कम हो जाती है, थोड़ा सा कॉन्फिडेंस इसमें कम हो जाता है। थ्री फोर नाइन जीरो के ऊपर आधा घंटा सस्टेन करने के बाद में बाइंग साइड में जाना, उसके अलावा जाना मत। अगर नीचे सेलिंग साइड में जा रहा है तो फिलहाल वेट करेंगे। यहाँ पर आपको सेल ट्रेड तो मिल सकता है, बट वो सेल ट्रेड आपको यहाँ पर बीस पच्चीस पॉइंट का मिलेगा, जो कुछ खास मिलेगा नहीं। तो सेल के लिए थर्टी फोर हंड्रेड नीचे ब्रेक होने दो, उसके बाद में सेल का सोचेंगे। नेक्स्ट स्टॉक है हमारे पास रिलायंस। रिलायंस अभी डबल बॉटम बना के ऊपर जाने की पूरी कोशिश कर सकता है। पच्चीस सौ साठ के ऊपर बाय करेंगे, two five six zero, two five six zero के ऊपर रिलायंस यहाँ पर डब्ल्यू पैटर्न बना के क्रॉस करता है तो इधर एक मोमेंटम आपको देखने को मिल सकती है। पहला टारगेट ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड, दूसरा टारगेट ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी तक के लिए आप इसको इंट्राडे में बाइंग साइड में ट्रेड कर सकते हो। आई होप आपको लेवल समझ में आए होंगे। If you like this video please click on like button and subscribe the channel. Thank you.